Hello guys and welcome back to Shikha classes. इस वीडियो में हम the famous playwright and poet William Shakespeare का एक पोएम पढ़ेंगे, एक SONNET पढ़ेंगे, SONNET 73। जैसा हम सभी जानते हैं, William Shakespeare ने 154 सॉनेट्स लिखे, जिसमें से फर्स्ट SONNET से लेकर के 126 SONNET तक फेयर यूथ सीक्वेंस में आता है। William Shakespeare ने अपने सारे सॉनेट्स इंग्लिश SONNET या शेक्सपियरियन SONNET स्टाइल में लिखा है। बेसिकली SONNET क्या होता है, उसके कितने टाइप्स होते हैं, इस पर मैंने वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप विजिट कर सकते हो। इनफैक्ट इस वीडियो में जितने भी लिटरेरी टर्म्स यूज होंगे उन सभी टॉपिक्स पे मैंने वीडियो बनाया है। किसी भी SONNET में 14 लाइंस होते हैं एंड द पॉइंट इज कि इस टाइप के सॉनेट्स में ये 14 लाइंस तीन क्वाट्रेन और एक कपलेट में बटा होता है। क्वाट्रेन का मतलब एक ऐसा स्टैंजा जिसमें चार लाइंस होते हैं और कपलेट का मतलब एक ऐसा स्टैंजा जिसमें टू लाइंस होते हैं। किसी भी इंग्लिश SONNET की RHYME स्कीम होती है A B A B, C D C D, E F E F, G G. किसी भी शेक्सपियरियन SONNET को IAMBIC PENTAMETER में लिखा जाता है। IAMBIC PENTAMETER मतलब कि एक वीक सिलेबल और फिर स्ट्रॉन्ग सिलेबल, फिर वीक सिलेबल, फिर स्ट्रॉन्ग सिलेबल, इस तरह का स्ट्रक्चर होगा और हर एक लाइन में 5 फीट होंगे, इसलिए पेंटामीटर। फर्स्ट क्वाट्रेन में शेक्सपियर ने ओल्ड एज को कंपेयर किया है ऑटम सीजन से। सेकेंड क्वाट्रेन में शेक्सपियर ने ओल्ड एज को कंपेयर किया है ट्वाइलाइट से। ट्वाइलाइट वो वक्त होता है जब सन सेट कर चुका, शाम हो गई है लेकिन रोशनी अभी भी थोड़ी है। उन्होंने रात को डेथ की परछाई के रूप में डिपिक्ट किया है। थर्ड क्वाट्रेन में उन्होंने ओल्ड एज को एक ऐसे फायर से कंपेयर किया है जो कि अपनी लकड़ी को पूरी तरह से जला चुका है, अब उसमें लकड़ी भी बहुत कम बची है और इसलिए वो आग का जो फ्लेम्स है वो भी काफ़ी कम हो चुका है। और इस तरह से तीनों क्वाट्रेन्स में शेक्सपियर ने ओल्ड एज को एक निगेटिव चीज़ की तरह दिखाया है। हम सभी लोग एक दिन मर जाएंगे, इस चीज़ को उन्होंने बहुत एक निगेटिव एस्पेक्ट में दिखाया है। लेकिन जैसे हर एक इंग्लिश SONNET में होता है कि पहले के तीन क्वाट्रेन्स में कोई प्रॉब्लम है फाइनल, लेकिन कपलेट में वो रिजॉल्व हो जाता है, वैसे ही यहाँ पे तीन क्वाट्रेन्स में एक negative aspect of old age को उन्होंने दिखाया है। लेकिन फाइनली कपलेट में वो ये बोलते हैं कि मुझे तुम और भी अच्छे से प्यार करता हूँ, क्योंकि क्या पता कल क्या हो, कल हम इस दुनिया में तुम्हारे सामने रहें या ना रहें। और एक्चुअली ये हम सभी के लिए एक मैसेज है कि हम सब मॉर्टल बीइंग्स हैं, कभी भी हम मर सकते हैं और इसलिए हम जिससे भी मिलते हैं रोज़ हमें एक अच्छे से, एक अपनापन से, एक प्यार के साथ मिलना चाहिए। सो गाइज ये इंट्रोडक्शन हो गया SONNET का, फिर SONNET 73 का भी समरी हो गया। अब फाइनली हम लाइन बाय लाइन एनालाइज करेंगे इस पोएम को, उसके बाद हम figuresofspeech डिस्कस करेंगे एंड देन फाइनली हम थीम्स डिस्कस करके वीडियो को क्लोज करेंगे। This is the first quatrain. That time of year thou mayst in me behold. Sonnet 73 को इस लाइन से भी जाना जाता है।
स्पीकर इन लाइंस के थ्रू ये बोल रहे हैं कि साल का वह समय तुम मुझ में देख सकते हो। You mayst in me behold. Thou word is you in singular form. ये आर्केइक इंग्लिश का वर्ड है। मेस्ट भी मेक उसका मीनिंग होता है, ये भी आर्किक इंग्लिश का वर्ड है। तो पोएट साल के किसी समय को खुद से कंपेयर कर रहे हैं। बिहोल्ड मीन्स देखना। तो साल का किसी खास समय जिसको वो बोल रहे हैं कि वो समय जैसा होता है, तुम बिल्कुल मुझे आज देखोगे तो वैसा ही तुम्हें लगेगा। कौन सा समय है साल का? When yellow leaves or none or few do hang upon those boughs. साल का वह समय जब, boughs means branches of a tree, जब पेड़ के ब्रांचेस में या तो येलो पत्ते कुछ होते हैं या कुछ पत्ते नहीं होते या थोड़े बहुत पत्ते होते हैं जो कि पेड़ के ब्रांचेस से लटके होते हैं। Which shake against the cold, और वो ब्रांचेस, वो पत्ते अगर हैं पेड़ में तो वो ठंड से कांपते हैं। तो इन लाइंस में जो yellow leaves है, तो yellow leaves usually autumn season को डिनोट करते हैं। एंड then third line में एक ठंड की चर्चा है। ऑटम सीजन के बाद विंटर सीजन आता है। विंटर सीजन में यूजुअल पेड़ों के पत्ते झड़ जाते हैं। तो basically autumn season is old age and winter season can be compared to death, जहाँ पे कोई होप नहीं होता, कहीं पे भी पेड़ से नए पत्ते नहीं निकल रहे होते। So it's basically lack of hope, loss of life. Third line में हम कह सकते हैं कि बाउज को पर्सोनिफाई किया गया है, क्योंकि बाउज यानी पेड़ के ब्रांचेस, कोई इंसान तो नहीं जो ठंड से कांपेंगे, यहाँ पे personification use हुआ है। The fourth line is bare ruin'd choirs where late the sweet birds sang. Choir उस प्लेटफॉर्म को बोलते हैं जहाँ पे ग्रुप ऑफ पीपल चर्च में खड़े होकर के गाते हैं। उन ग्रुप ऑफ पीपल को भी क्वायर बोलते हैं और उस प्लेटफॉर्म को भी क्वायर बोलते हैं। पर यहाँ पे उन ब्रांचेस को कंपेयर किया गया है वो वुडन प्लेटफॉर्म पे जिस पे लोग खड़े होके गाते हैं। हम कह सकते हैं कि यहाँ पे metaphor figure of speech भी यूज़ हुआ है। तो बेसिकली स्पीकर ये बोल रहे हैं कि जैसे उस क्वायर पे लोग खड़े होकर के चर्च में गाते हैं, ठीक उसी तरह से ये पेड़ के ब्रांचेस गाने वाले चिड़ियों के लिए भी एक क्वायर है, एक प्लेटफॉर्म है जिस पर बैठ के वो चिड़ियाँ गाती थीं। लेकिन अब चूँकि इसके सारे पत्ते झड़ चुके हैं, सीज़न भी चेंज कर गया है, तो वो चिड़ियाँ अब यहाँ नहीं हैं और इसलिए ये पेड़ अब रुइंड हो गया है, बर्बाद जैसा लग रहा है। Bare means something that is naked, जिस पे कोई कवर नहीं है। तो पेड़ के ब्रांचेस पे जब पत्ते रहते हैं तो वो कवर्ड रहते हैं, क्योंकि सारे पत्ते झड़ चुके हैं या मैक्सिमम पत्ते झड़ चुके हैं, तो इसलिए अब वो बेयर हो गया है। तो स्पीकर बेसिकली इस क्वाट्रेन के थ्रू ये बोल रहे हैं कि मुझ में तुम साल का वह समय देख सकते हो जब सारे पत्ते झड़ जाते हैं या कुछ पत्ते ही शायद बचे होते हैं। sweet birds जो हमेशा उस पेड़ पे बैठ के गाया करते थे, वो sweet birds भी अब जा चुके हैं उस पेड़ को डेसोलेट अकेला छोड़कर। ठीक ओल्ड एज की तरह जब हमारे अंदर की सारी एनर्जी लगभग ख़त्म हो जाती है कि ओल्ड एज में लोगों की यूजफुलनेस घट जाती है, जो मतलबी लोग होते हैं वो उन्हें छोड़ करके चले जाते हैं। अब देखिए लास्ट के साउंड्स किस तरह से मैच कर रहे हैं। फर्स्ट और थर्ड लाइन का behold, cold and hang, sang, second और फोर्थ का। So A B A B, rhyme scheme is perfect. इस स्टैंजा में extended metaphor भी यूज हुआ है क्योंकि ओल्ड एज को लेट ऑटम से कंपेयर किया गया और ये कंटिन्यू कर रहा है पूरे स्टैंजा में, पूरे क्वाट्रेन में। Then alliteration use हुआ। Alliteration उसे कहते हैं जब वर्ड्स के स्टार्टिंग के साउंड, कॉन्सोनेंट साउंड सेम होते हैं। जैसे फर्स्ट लाइन में देखिए मे मी, तो एम साउंड म साउंड सेम है। उसी तरह से हम कह सकते हैं consonance भी यूज हुआ है, यहाँ पे एजोनेंस भी यूज हुआ है, मतलब वर्ड्स के अंदर के वॉवेल साउंड जहाँ सेम है। जैसे मी बिहोल्ड, तो बी मी ई साउंड सेम है। इस तरह से और भी एग्जाम्पल है alliteration के, assonance के, consonance के इस क्वाट्रेन में। आप समझिए और अगर डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। एपोस्ट्रॉफी figuresofspeech भी यूज हुआ है क्योंकि यहाँ पे वो किससे बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं स्पीकर कि तुम मुझ में साल का वह समय देख सकते हो। तो ये तुम कौन है? स्पीकर जिससे बात कर रहे हैं, जो लिसनर है, that is not present there and therefore हम कह सकते हैं that apostrophe literary device यहाँ यूज हुआ है। Then enjambment भी यूज हुआ है। Enjambment उस लिटरेरी डिवाइस को बोलते हैं जब एक लाइन खत्म हो गया है पोएम का, मीन्स हम फर्स्ट लाइन से सेकेंड लाइन मूव कर गए हैं पर सेंटेंस फिनिश नहीं हुआ है। ये extended metaphor को यूज़ करने का बहुत अच्छा तरीका है, मतलब कि जो सेंस है वो लाइन ऑन लाइन कंटिन्यू कर रहा है, वो रन कर रहा है, एंड that's why यहाँ पे run on line enjambment figuresofspeech भी यूज़ हुआ है। और मैं अभी ये बता देती हूँ, ये figuresofspeech सारे स्टैंजेस में यूज़ हुआ है इस पोएम के। यहाँ पे इमेजरी भी यूज़ हुआ है क्योंकि मेटाफर्स की हेल्प से एक इमेज क्रिएट हो जाता है हमारे माइंड में, वो ऑटम सीजन का जिसमें पत्ते झड़े हुए हैं। ये इमेजरी figuresofspeech भी सेकंड स्टैंजा में भी यूज हुआ है और थर्ड स्टैंजा में भी यूज हुआ है। This is the second quatrain. In me thou see'st the twilight of such day as after sunset fadeth in the west. बोल रहे हैं कि मुझ में तुम, अगेन एपोस्ट्रॉफी यूज हो रहा है क्योंकि ये तुम listener is not present there. मुझ में तुम दिन का वह वक्त देख सकते, that is Twilight, मतलब सन फेड कर चुका है वेस्ट में। हम जानते हैं कि सनराइज ईस्ट में होता है और सनसेट वेस्ट में होता है। तो तुम मुझ में दिन का वह वक्त देख सकते हो जब सूरज डूब चुका है।
Which by and by black night doth take away. लेगी उस रोशनी को भी रात खत्म कर देगी। जैसे जैसे अंधेरा बढ़ रहा है रोशनी धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। Death's second self that seals up all in rest. यहाँ पे डेथ को पर्सोनिफाई कर रहा है, नाइट को कंपेयर किया जा रहा है डेथ से। जैसे रात में सभी लोग आंखें बंद करके सो जाते हैं, डेथ बस हमेशा के लिए लोगों की आंखें बंद कर देता है। और नाइट को कहा गया है as if it is death's second self. तो डेथ सबको हमेशा के लिए रेस्ट में सुला देता है, नाइट भी बिल्कुल हमें रेस्ट में डालता है, पर that is temporary. लेकिन हाँ, नाइट जो है वो डेथ का एक शैडो कहा जा सकता है। इस स्टैंजा में भी ALLITERATION यूज हुआ है, जैसे second, self and seal. So स साउंड यहाँ रिपीट हो रहा है वर्ड्स के स्टार्टिंग में। ASSONANCE भी यूज हुआ है, CONSONANCE भी यूज हुआ है। एक और फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है ANAPHORA, क्योंकि आप देखिए फर्स्ट स्टैंजा के फर्स्ट लाइन में भी इन मी था, सेकेंड स्टैंजा के भी फर्स्ट लाइन में इन मी है, और जब आप थर्ड क्वाट्रेन पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी फर्स्ट लाइन में इन मी है। सो इस स्टैंजा में भी EXTENDED METAPHOR है, जिसमें पूरे स्टैंजा में ओल्ड एज को ट्वाइलाइट से कंपेयर किया गया है। This is the third quatrain. In me thou see'st the glowing of such fire that on the ashes of his youth doth lie. तुम मुझ में उस आग के ग्लो को देख सकते हो, उस आग की चमक को देख सकते हो जो अपने यूथ के राख पे खड़ा है। फायर को भी पर्सोनिफाई किया गया क्योंकि फायर को ऐसे दिखाया जा रहा है कि उसका कोई यूथ था। बेसिकली स्पीकर ये बोल रहे हैं कि जिस तरह से जब आप किसी लकड़ी में आग लगाते हो और लकड़ी पूरी बची है तो आग के फ्लेम्स बहुत ऊंचे उठते हैं, पर जैसे जैसे वो लकड़ी जलती जाती है आग का फ्लेम्स भी कम होने लगता है। तो जब लकड़ी जल चुकी है, लगभग थोड़ी बची है, तो आग का फ्लेम बहुत थोड़ा है। और वही वो कह रहे हैं कि उस, मैं बिल्कुल उस आग की तरह हूँ, उस आग की चमक की तरह हूँ जो अपने जवानी के, अपने यूथ के राख पे खड़ा हो। मतलब कि उसी के जो वो फ्लेम्स निकले, that was youth. Youth में हमारे अंदर बहुत एनर्जी होती है और जैसे जैसे हमारा एज बीतता जाता है, हम बूढ़े होते जाते हैं, वो एनर्जी क्या होती है, कम होने लगती है। तो स्पीकर इन टू लाइंस के थ्रू यही बोल रहे हैं कि मेरी एनर्जी, मैं बिल्कुल उसी आग के ग्लो की तरह हूँ, उसी आग के चमक की तरह हूँ जो अपने यूथ के राख पे खड़ा है, एशेस पे खड़ा है। As the death bed whereon it must expire. तो आग जब जल रहा है, लकड़ी खत्म होने वाली, लकड़ी खत्म होगी, आग भी बुझ जाएगा। सो आग जहाँ जल रही है वहीं पर वो बुझ जाएगी, वहीं पर वो मर जाएगी। बिल्कुल एक इंसान की तरह, वो जिस ज़िंदगी को आज जी रहा है, जिस दुनिया में है, जिसने, जहाँ पे उसने अपना यूथ बिताया, अपना एनर्जेटिक फेज ऑफ लाइफ बिताया, अब वो बूढ़ा हो रहा है और फिर वो वहीं पर मर जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। Consum'd with what that which it was nourish'd by. अब यहाँ पे एक पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट है।
आग उसी चीज़ को खा जाता है, उसी चीज़ को ख़त्म कर देता है जिस चीज़ से उसने नॉरिशमेंट पाई थी, जिस चीज़ से उसने ताकत पाई थी। कोई भी फ्यूल जिस पे आप माचिस मारते हो और आग जलने लगता है, तो उस आग को नरिशमेंट किसने दिया? उसी फ्यूल ने दिया, और आग उसी फ्यूल को खा जाती है, उसी फ्यूल को ख़त्म कर देती है। तो हमारे साथ भी बिल्कुल ऐसा ही होता है। हमें एक ज़िंदगी मिलती है, उसी ज़िंदगी को हम इंजॉय करते हैं एनर्जेटिक वे में, फुल ऑफ एनर्जी होता है, लेकिन धीरे धीरे वही एनर्जी यूज़ होने लगता है। जिस एनर्जी ने कभी हमें एक जोश दिया, एक नरिशमेंट दी, वही एनर्जी धीरे धीरे कम होने लगता है और एक समय में जब वो ख़त्म हो जाता है, हमारी लाइफ भी एंड कर जाती है। Now the final couplet. This thou perceivest which makes thy love more strong. तुम इस बात को समझो, परसीव करो, और इससे तो ये तुम्हारे प्यार को और भी मजबूत बनाएगा। किस बात को वो समझने बोल रहे हैं, जिसको भी वो एड्रेस कर रहे हैं, which is perhaps the fair youth, कि तुम इस बात को अब समझो कि मैं अपने लाइफ के आखिरी फेज तक पहुंच गया हूं, अब इसके बाद मुझे इस दुनिया से ले जाया जाएगा, इस दुनिया को छोड़ दूंगा। तो इस बात को समझो और इससे तुम्हारा प्यार और भी मजबूत होगा। To love that well which thou must leave along. E R E, इस वर्ड का मतलब होता है बिफोर इन टाइम। तो मुझे तुम बहुत प्यार करो, उतनी अच्छे से प्यार करो इससे पहले कि मैं हमेशा के लिए इस दुनिया से चला जाऊं। तो इन लाइंस के थ्रू और भी क्लियर हो रहा है कि स्पीकर जिस इंसान को एड्रेस कर रहे हैं वो एक यंग इंसान है, उसकी एज कम है, तब ना वो उससे ये बोल रहे हैं कि ये नहीं बोल रहे कि हम दोनों मर जाएं, वो बोल रहे हैं इससे पहले कि मैं मर जाऊं, मतलब वो बूढ़े हो चुके हैं पर वो जिसको एड्रेस कर रहे हैं उनका एज अभी उतना नहीं हुआ है। एक बात और समझने की है कि फर्स्ट और सेकंड स्टैंजा में वो डे के या ईयर के किसी पार्ट को रेफर कर रहे हैं और वो ऑटम सीजन है या विंटर सीजन है वो ख़त्म होगा लेकिन वो फिर अगले साल आएगा, या फिर ट्वाइलाइट है वो रात में बदल जाएगा पर अगले दिन फिर सुबह होगी, एक उम्मीद होती है। बट फाइनल स्टैंजा में वो एक आग से कंपेयर कर रहे हैं, वो आग जो जब अपने जिस फ्यूल पे जल रहा है वो फ्यूल ख़त्म होगा और आग भी ख़त्म हो जाएगा, तो फिर से हम उसी आग को नहीं जला सकते। एग्जैक्टली हमारी लाइफ भी वैसी ही है, एक बार हम इस दुनिया से चले गए तो वापस हमें कोई ज़िंदा नहीं कर सकता। इसलिए वो लास्ट स्टैंजा जो है वो और भी ज़्यादा कनेक्ट करता है डेथ के पॉइंट को। सो, इस Sonnet में बेसिकली तीन SYMBOLS को यूज़ किया गया है, day, year and fire. Themes that has been discussed in this sonnet is love and old age. Second is mortality nature and meaning. So guys, hope आपको ये पूरा पोएम, पूरा Sonnet सब अच्छे से समझ में आ गया हो। फिर भी कोई डाउट्स रह गए हों, feel free to mention it in the comment box below, या फिर आप मुझे Facebook पेज पर मैसेज भी कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। See you in the next video with a new topic. Till then, keep smiling, have wonderful days. Thanks for watching, and if you like the video, hit the like button, share this video with your friends, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बगल के बेल आइकन को प्रेस कीजिए।